इस वीज राजनीतिक विशले शक्त एक मिश्रा ने गुजरात में हार्दिक पटेल और कॉंग्रेस की नजदीकियों पर कुछ अलगी तिपणी की उनका दावा है कि पीजेवी से मुकाबले के लिए विपक अभी उतना मद्बूप नहीं है हार्दिक पटेल का भी अगर देखा जाए जो अभी तक किसी भी दिनियर रिजर्ट चेंज हो सकता है एक दिन पाले तक लेकिन अभी तक जो एनालिसिस है ठीक है वो एक हो सकते है पुछ उनका ओपन्जे का कमाल दिखेगा तुना परिणाप से पहले कुछ कहना जल बादिए हाली में अगर आप बात करें तो गुजराद में चुना होने जा रहे हैं अगर जो जो आगे चुना हो रहे हैं उसमें परक्त पड़ है अगर अगर micro strategic way में देखा जाए being a political consultant तो मैं आपको बोलूँगा कि एक minimum three sold level होना चाहिए minimum expected जो है impact को डालने के लिए ठीक यही example आप उत्तर प्रदेस में देखिए समाजवादी party और उसके साथ साथ राहूल गांधी जी ने हाथ मिलाया था लेकिन result बिल्कुल भी expected नहीं थे तो ह कुछ seatे बढ़ सकती है लेकिन बात अगर सरकार मनाने की की जाए तो अभी भी BJP के टकर में अगर देखा जाए तो इनका impact उतना जवरजस्त नहीं हो पा रहा है कि वो उतनी seatे assure कर पा है this is one thing second thing अगर यह देखा जाए कि देखे एक चीज़ है बीपक्ष एक नहीं सारे बीपक्ष एक हो जाए अब आज जो मैंने आपको बोला कि यह transition phase चल रहा है political environment का तो केवल rally कर लेना, event कर देना, भासर दे देना, कुछ भी बोल देना इससे जनता influence नहीं होती है जनता तालियां तो बजा लेगी लेकिन वो vote में conversion नहीं होता है crowd होती है, दीखे crowd हर नेता, राहुल गंदी के साथ भी UP में crowd थी, अखलेश यादों के साथ भी थी बहुत अच्छे तरीके से strategic way में manage कर रही है, उनको ये पता चल गया है कि crowd को vote में convert कैसे किया जाए means conversion of crowd into effective votes, ये एक बहुत important चीज होती है सर, और बिपक्ष मुझे लगता है अभी बिपक्ष को इस चीज़ पे और काम करने की ज़रूरत है सारा मुद्दासर यही है, crowd आपकी 10 लाग हो सकती है आपकी rally में, उसमें अगर आप crowd का segmentation करेंगे और उनका political kinesis देखेंगे तो बहुत से लोग उसमें ऐसे होते हैं, जो कि voter होते ही नहीं, 18 से कम उम्र के होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं, जो उस constituency के voter नहीं होते हैं, दूसरे के होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं, जो नए नए आये होते हैं, बाद में उनका voting decision change हो जाता है, rally में वो enjoy करने के लिए आते हैं देखने के लिए आते हैं तो ये बहुत सारे जो है segments होते हैं जिसको particularly देखा जाए तो psychosomatic वो होता है तो जरूरत इस चीज की है कि voters के behavior को देखा जाए different तरीके के जो political groups society में होते है religious हो सब groups हैं उनके dynamics को देखा जाए और उसके हिसाब से strategy बना करके फिर उसको tactical way में implement किया जाए और विपक्ष को मैं बोलना चाहूँगा निराश होने की जरूरत नहीं है कोई भी चीज सर इन्विंसिबिल नहीं है ऐसा नहीं है कि बीजेपी बहुत बड़ा challenge हो गया इंद्र इसे लिए भी इतना बड़ा सबसे बड़ा example दूँगा आप देखे दिल्ली में केजरी वाल उन्होंने केवल दो साल के struggle में पूरी की पूरी सरकार बना लिए और बीजेपी को हरा दिया तो मेरे करने का मतलब इसको बहुत है आज की डेट में वोटर जो है और यहां के जो जब तक उसमें आप स्टेजिक इंपुट सोसाइटी की जरूरतों को क्या बदलाओं चाहिए उनकी क्या आप नहीं डालेंगे सब तब तक आपकी क्राउड वोट में कनवर्ट नहीं होगी और इस जीत के क्या मायने है होती है कि आप चुनाओं जीत जाएंगे सबसे बड़ा टास्क या चैलेंज जो होता है वो यह होता है कि जो क्राउड आई हुए उस क्राउड को स्क्राउड को स्क्राइशिक वे में ऐसा क्या कि वो लास्ट वोटिंग डे आपके वोट में जाकर के करन्वार्ट हो हैं बहुत बहुत स्वागत है कि मिश्रा जी अपर क्या आपको लग रहा है किस परिस्तिती में इस वक्त कॉंग्रेस और बीजेपी किस मुहाने पर है गुजरात में नहीं सर देखिए गुजरात का जो इलेक्शन है ये केवल कॉंग्रेस और बीजेपी के लिए नहीं है मे गुजरात को अपने हर चुनाओं में यूपी का हो कुछ भी हो रोल मॉडल की तदा उन्होंने प्रेजेंट किया है और इसी के बेसिस से इलेक्शन जीते हैं एक तरीके से बीजेपी ने ये बोला है कि विकास करना हमें आता है विपक्ष को नहीं आता है गुजरात की जंता आज ये तै करेगी अगर बीजेपी फिर से पावर में आ गई एक सो चालीस पैतालीस सीटे मिल गई या मार्जिनल विक्ट्री हुई तो एक तरीके से ये एक्सेप्टेंस होगा कि हाँ ये मॉडल सही है कि गलत है रही बात कॉंग्रेस की तो गुजरात में कॉंग्रेस की स खुड़ा सा बढ़ना चाहिए लेकिन पूरे देश के लिए और आगे आने वाले चुनाओं के लिए देखा जाया तो जनरल वे में गुजरात का ये चुनाओं एक मापदंड और एक पैमाना इस्थापित करेगा कि आगे सारी पार्टियों की रणनीत क्या हो जीत का पैमाना तो हम सुनक्षित नहीं कर रहे हैं लेकिन जनता इस वक्त कतार में हैं तो जनता ही तै करेगी मैं एक एहम सवाल है क्योंकि साल 2015 थोड़ा पीछे जाना पुड़ेगा हम्चर जीत हिंदू बना मुस्लिम चुनाओ नहीं हुए हैं इस बार अलग-अलग जातियों को समझाया और उनका अंगड़ित भी बताया गया कॉंग्रेस की क्या मजबूरी थी कि जनेव दिखाना पड़ा सर देखें कॉंग्रेस का अगर मैं देखूं तो लगातार आप कुछ टाइम से देखिए तो मुझे ये लगता है कि कॉंग्रेस की जो इस्टेटिजिक टीम है वो इस चीज में टोटली बहुत वीक है या फैलियोर है कि अपनी पॉलेटिकल पोजिशनिंग और प्रोजेक्शन वो पब्लिक के सामने क्या करें यही रीजन है कि कभी वो जनेव पहन के अपने आपको हिंदू दिखाना शुरू करते हैं तो कभी किसी दूसरे मुद्दे पर आवो जो है शिफ्ट कर जाते हैं यह एक सबसे बड़ी जो उनकी प्रॉब्लम है और कमजोरी है मेरे ख्याल से अगर बीजेपी को देखा जाया तो उनके जितने भी एजेंडा और मुद्दे हैसर वो बहुत ही प्लाइंड वे में है डेफिनेटली अगर इन्होंने जनेव पहना है इतने दिनों के बाद देखिए अभी कुछ साल पहले की बात है हिंदु धर्म के या राम के बिरोध में ये लोग बोलते थे फिर आज जस्ट अपोजिट ये हो गया है तो ये कॉंग्रेस की स्टेटिक ठिंकिंग की कमी को बताता है कि हमेशा ये शिफ्ट कर रहे हैं और डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि कौन सा मुद्दा हम पकड़े हैं इससे एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन वोटर्स और पब्लिक में जाती है और इसका आटोमेटिक बेनिफिट बीजेपी इन्हों नहीं बोला था तो इन्होंने फेवर में भी तो नहीं अच्छा बीजेपी यही तो इनको चैलेंज कर रही है कि सर आप मंदिर मुद्दे पर अपने स्टेट्मेंट दीजिए इस चीज़ को क्लियर करिये मंदिर मुद्दे पर क्या स्टेट्मेंट देना मंदिर मंदिर में गयते हाँ जरूर जोड़ा था लेकिन मंदिर के बाहर निकल कर वोट तो नहीं मांगा था नहीं सर सवाल यह है ना कि मंदिर के बाहर से जब राउल गांदी निकले तो वोट तो नहीं मांगा था वोट मांगने का मतलब यह नहीं होता है आपने प्रदर्शित किया उस चीज़ को लगातार पहले आप कभी नहीं जाते थे और बीजेपी इस मुद्धे को उठा रही है आप शोशल मीडिया हर जगा आप इस चीज़ को प्रदर्शित कर रहे हैं लेकिन मिश्रा जी जब सुमनाच जाते हैं तो उनका नौन हिंदू रजिस्टर में नाम दर्ज हो जाता है यह क्या था नहीं अब यह देखे उनका नौन हिंदू नहोंने रजिस्टर में किसने ध दर्ज किया क्यों किया कैसे किया लेकिन इसका डेफिनेटली एक डेमेस तो हो देखे बीजेपी इनी सब चीज़ों को तो इनकैश कर रही है कि सर आप जो एक कंफ्यूजन वाली आपकी स्टेट जी है या स्टेट है उसको आप क्लियर करिए तो यह कॉंग्रेस के लोग क्य चुनाव में क्लियर नहीं हुई है लेकिन पूरी मजॉरिटी के साथ और पूरी ताकत के साथ इस बार कॉंग्रेस चुनाव मैदान में चर्चा जारी रखेंगे जर्म पर स्थितियों को समझाया गया दिखाया गया बताया गया या फिर समवाद तूटने की बात हुई या जिस पार्टी की सरकार है उसी के डिप्टी सीम भी बनते हैं ये मजबूरी उस दौर में भी दिखी थी और आज नेताओं की क्राइसिस और जो स्थानिया नेता हैं जो चेहरे हैं गुजरात के उनकी भी इस्तिति है कि वो देखा नहीं रहे है ऐसा क्यों नहीं देखिए इसमें एक चीज है सर अब देखिए ये इंडिविजूल आप अगर केंपरीजन करें तो मोदी जी का जो अपना वेक्टिब तो है पॉलिटिकल और जिस इंसाब से उन्होंने मैनेज किया और मोदी जी ने बीजेपी में एक अच्छाई भी है या किसी भी पार्टी में एक बुराई भी होती है दूसरी चीज है कि आप लोकल लेवल पे स्टेट लेवल पे अपना हीरो किसी को रिप्रेजेंट करते हो डेवलप करते हो कि नहीं करते हो जो आनंदी बेन के टाइम में प्रॉब्लम्स हुई या उसके बाद मोदी जी के छोड़ने के बाद हुई वो सिंपिल इंडिविज्वल पॉलेटिकल परसनालिटी का डिफ्रेंस है कि कौन कितना एक्सपर्ट है इस इस वन तिंग अगर आप यह देखेंगे कि जो एक कॉम्णिकेशन का गैप हो रहा है मैं समस्का हूं देखिए कॉम्णिकेशन का गैप एक बहुत ही आप यह बोल सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स टाइप का सिस्टम है लेकिन बीजेपी इसमें भी आगे है कॉम्णिकेशन का गैप होने के कारण अगर बीजेपी को कोई डेंट लगता है बीजेपी ने बहुत अच्छे तरीके से इविन कॉंग्रेस ने भी अपकी बार गुजरा है जो ये तीन यूवक आगे आए हैं और मैं सौरी पहले एडवांस में बोलता हूं कि मैं इन यूवकों कोई प्रशंसा करता हूं मोदी जी खुद बोलते हैं कि यूथ को आगे आना चाहिए यूथ देखिए पॉलिटिक्स में आगे आया तो इनके कारण जो समाज खड़ हुआ इसका डेंट कुछ न कुछ उनको लगेगा और दूसरी चीज ये है कि इन तीनों यूवकों का सिर्फ ये है कि ये चुकी इन्होंने शुरू किया कोई पॉलिटिकल एम नहीं था या उतना गाइडेड या इनको कोई गाइड करने वाला नहीं था तो हो सकता है उतना जबरजस्त इंपैक्ट ना पड़े कि ये बीजेपी के चक्रिव्यू को तोड़ सके लेकिन अगर इन्होंने एक अच्छा डेंट दे दिया है तो इसका मतलब है कॉम्निकेशन गैप नहीं है सर वहां की जंता समझ रही है और ये एक बहुत अच्छी चीज है स्वस्त लोक अच्छा जाकूर जो खड़े हुए वो पातिदार आंदोलन के खिलाब खड़े हुए थे यह बाद धियान रखनी चाहिए ति पातिदारों को आरक्षण मिला तो हमारे बैकवाट क्लास के आरक्षण से वो चीजे जाई ली तो उनका अंदोलन इसके खिलाब था पातिदा यह नहीं है कि तीनों के बिल्कुल धाराएं एक ही मिलती हैं, दो धाराओं में बिल्कुल जमीन और आस्मान कांता है, इस बात को भी ध्यान में रखना चाहिए, जो हम कहते हैं कि तीन नौजवान उभरे, वो क्यों उभरे, उनके कारम क्या थे, उनके बिच मतवेत क्या है, वो क्या बाकई एक हो सकते हैं, उनके बोटर मिल जा सकते हैं, क्या इनके कहने से, ये भी एक समस्या है. उतना इंपैक्ट ये न डाल सकें, लेकिन अपने आप में इसको भी सर आप कम उपलब्दी मत मानिए. और यही रीजन है कि कॉंग्रेस या कोई और देखिए, इनको कंसीडर कर रहा है, चुनाओं में एक फैक्टर, एक चेंज एजन्ट की तरह इनको कंसीडर किया जा रहा है, सर. वो तो इसलिए कि कॉंग्रेस के पास अपना नेता नहीं है, नेताओं की लड़ाई है, किसी को आगे नहीं बढ़ने दिया, तो जो इस समय लोग प्रिये है, उतना लाग उतना हुए. और मैंने कॉंग्रेस के बारे में भी वोला कि कॉंग्रेस अपनी पोजिशनिं यूज है, ये कॉंग्रेस की प्राब्लम है, देखिए, कॉंग्रेस की प्राब्लम ये है, कि यहां पे इन्हों ने इन तीनों ललगों को कैसे टेकल किया जाए, टाइप किया जाए, कि नहीं किया जाए, इन तीनों यूगों की भी ये है, कि बीच में ये जो इनकी जो मुह मुहिम थी वह कमजोर होने लगी थे कि शुरू में मुहिम बहुत अच्छा रहा ठीक है मुहिम कमजोर हुई या मुहिम पे आप और जान भूगने की कोशिश की जाएगी और कॉंग्रेस का साथ मिला है तो कहीं ना कहीं रणीती भी अब बदलेगी और अब यह लोग प्रोफ कैसे मैनेज कर रहे हैं फ्रंट पे तो कोई है नहीं फ्रंट पे तो सारे पॉलिटिकल फिगर्स हैं चाहे वह आप हार्जिक पटेल देखिए चाहे बीजेपी को देखिए तो मैं समझता हूँ कि अप करपूरेट पीछे से क्या कर रहे हैं यह तो मुझे पता नहीं है और मैं बोलना भी नहीं चाहूंगा सर। बचना चाहेंगे सब बचना चाहते हैं इस तरह की चीजेज अपने अपने समर्थक लगे हैं क्योंकि उनका आपना स्वार्थ है नोटबंदी के बाद भी पैसा बहरा नहीं रहे हमारे पक्स की सरकार होगी तो उसका हमको ब्यावसाइक लाब मिलेगा तो इसलिए वो लगे हुए है बुझरात के चुनाओं में कॉर्प्रेट की भूंिका है कोई न कार सकता हाइए नहीं तो फिर उससे वह इंटर्न चाहते हैं कर्परेट कर्परेट अब कर्परेट ऐसा नहीं कि अकेले सिर्फ जो सतरूर पार्टी हो रूलिंग पार्टी को ही पैसा दे रहा हूं कार्परेट भी अपना नफा नुक्सान देखता रहता है सबको बाट रहा है तो अगर हर्दिक पठेल का अंदर में खड़ा हुआ या जगनेश मिवानी आलपेस ठाकुर या खुद कांगेस को भी पैसा तो फंडिंग तो कहीं नहीं हो रहे हैं बिना फंडिंग कोई चुनाउन मिलाता है इसे कार्परेट दोनों तरफ हैं वही अब कुछ कॉर्परेट किसी मौके पर जब देखते हैं कि इनका देतों तो बहुत तेजी सुभर रहा है और जन्ता में इसकी मास अपील बढ़ रही है तो उसको ज्यदा कर देंगे लेकिन ऐसा नहीं कार्परेट सिर्फ एक ही को फंडिंग करें कार्परेट फंडिंग तो रही है और जो बहुत जब देखे भारती जन्ता पार्टी के सपष्ट रूप से गोशित रूप से जो समर्थन देने वाले ये तीन कॉर्पोरेट हाऊस हैं वो तो यही चाहते हैं कि गुजरात में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनें क्योंकि उनके व्यावसाइक हीत वहां पर जुड़े हुए और हर कॉर्पोरेट हाउस यह चाहेगा कि जिनके उनके वैवसाइक हीत जहां पर जुड़े हो वहां राजनेटिक माहौल शांत हो उस चांत राजनेटिक माहौल में ही व्यावसाइक गतिवीदियों को बड़ा आउ मिल सकता है एक मिश्रा जी अगर जाके देखें मोनोटोनस नेचर जब हो जाता है 20 साल से गवर्मेंट है सेम वादे हैं सेम प्रॉमिसेज हैं सेम काम करने का तरीका है तो यह एक यूबन साइकॉलजी होती है कि कुछ चेंज होना चाहिए तो जो अभी 34 या 35 आप बता रहे थे कि सिटिंग विधायक क काद दिये बीजेपी को आप देखिए दिल्ली में पारशद वगरा के चुना हुए थे सारे पुराने चेहरें को हटा के एकदम नए नए लोगों को टिकट दिया गया है तो एक तो मोनोटोनस जो नेचर जो मोनोटोनस ट्रेंड चला रहा है उसको ब्रेक करते हैं और यह बहुत बड़ी चीज होती है यह एक रणनीत ही है एंटी इंकंबेंसी फैक्टर को निट्रलाइज करने के लिए या लड़ने के लिए इसपेसली वीजेपी को अगर आप देखेंगे तो वो अपनाती है अच्छा चुनाओं में हर आदमी को जीतना जरूरी है हर आदमी चा रणाजा जाए तो कौन ज्यादा से ज्यादा वोट ले सकता है इंटे-िंकंबेंसी फैक्टर यह सारी चीजों को ले करके एक सीट को जो है डिसाइट किया जाता है तर किसको दिया जाए किसको न दिया जाए कार्पुरेट की भूमिका सब के लिए हर इलेक्शन में रहता ह उनके अपने इंटस्ट है, अपने वे में इंटस्ट है सरुथ हैं है उनकी अपने एक्सपेक्टेशन जितने भी चिनाव जीतने के बाद असल काम किसके लिए होगा ये सवाल है नहीं मैं आपको बताता हूँ ये बात गुजराद के लिए हर स्टेट की है असल काम मैं बता रहा हूँ मान लीजिए अगर क्लियर कट गोर्मेंट किसी की आती है बीजेपी या कॉंग्रेस की आती है तो गॉर्मेंट जो है वो अपने आप में एक इतना कॉंप्लेक्स सिस्टम होता है जो भी गॉर्मेंट आएगी डेफिनेटली अपने फेवर के लोगों को कुछ न कुछ बेनिफिट डायरेक्ट या इंडायरेक्ट वे में वो देती है इसका एक सिंपल सा एक्जामपल है सर जहां पे कंडिडेट जीच जाता है आप गॉँ में देखिए छोटे छोटे वहां काम ज़्यादा तेजी से होते हैं जहां गॉवर्मेंट के सिटिंग कंडिडेट MPMA नहीं है वहां विकास थोड़ी धी में होती है देखे सर राहूल गांधी जी का तीन ऐसे फैक्टर्स हैं जिस पे की उनके उनके अंदर ओवराल बदलाव आ रहे हैं ये पॉजिटिव है लेकिन पॉजिटिव बदलाव होने का मतलब ये नहीं है कि डिजायर्ड और एक्सपेक्टेड रिजल्ट वो डिलीवर कर पाएंगे अभी गुजरात में परसनल लेबल पे उनके अंदर बड़े पॉस्टिव चेंजज़ आ रहे हैं पॉलिटिकल लेबल पे चुकी वो अभी एक तरह से देखा जाया तो पूरे अध्यच बन रहे हैं कॉंग्रेस के लेबल पे देखा जाया तो कॉंग्रेस को अगर पूरा उबारना है तो ये उनकी जिम्मेदारी है कि एस टॉप लीडर ये करें और प्रोफेशनल लेबल पर्सनल प्रोफेशनल और पॉलिटिकल चेंज है लेकिन चेंज सर एक्सपेक्टेड रिजल्ट आने के लिए अभी उनको टाइम रहे हैं राजेन जी बहुत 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 शुक्रिया झाल मिश्रा जी एक एक रेक्शन इस तरह के रुझान शुरुवाती इस वक्त हमें मिल पा रहे हैं क्योंकि अब आल्मोस्ट दो घंटे होने वाले हैं इस काउंटिंग को शुरू हुए रेक्शन इस बात पर कि जो 16-0 क्लीन स्वीप का निगम का दावा बीजेपी कर रही थी वो तो फिलाल इन रुजानों में दिखाई नहीं दे रहा है उल्टे पिछली बार से एक सीट जो एक निगम उनके हाथ से जाती भी दिखाई दे रही है देखें यह जो उत्तरप्रदेस का election है इसपेसली इंडिया में अगर देखा जाए तो कोई भी जो election है वो बहुत complex और toughest competition होता है और निकाय के यह जो चुनाओ हो रहे है यह जो निकाय के चुनाओ हो रहे है यह delivery desk होता है आवाज आपके नहीं आपा रही है आवाज सर मुझे तो आ रही है आपकी clear आवाज तो यह जो निकाय के चुनाओ होता है सर देखें आपने जो बोला है एके मिश्ण जी जी हलो सर कैने यू लिसन मी राइट नो हलो एके मिश्ण जी आपके आवाज सुकिए हम तक नहीं आपा रही थी सवाल वही है आपसे जो इस वक्त रुजान दिखाई दे रहे हैं क्या बीजेपी के लिए किस तरह के संकेत माने जाएं इसे इन आठ महीनों के शासन के योगी आदितिनाथ के लिए नहीं देखिए अगर बीजेपी का सबसे बड़ा जो यह देखा जाए बीजेपी का जो माइंड सेट जो आप रुजान दिखा रहे हैं कि बाकी सब लोगों का बहुत पूर पर्फॉर्मेंस है बीजेपी की जो एक स्टेटिजिक रणनीत ही है बेस होके और बहुत ही औरगनाईज़ वे में काम करना यह दूसरी पार्टियों में नहीं है और डिफिनेटली जो आपके रुजान है मुझे ऐसा लगता है मैं तो ग्राउंड जीरो लेवल पे भी अपकी बार एक्टिव था तो मुझे लगता है कि यह रुजान और जो आपकी अनालिसिस है यह कॉंटिन्यू रहेगी लेट्स वाच फार वन और टू आवर और इसमें मैं यह देखता हूँ कि बीएस पी अगर चाहती तो उसके लिए एक गोल्डेन ऑपर्चुन्टी था यह चीज अपने आपको बहुत अच्छा पर्फॉर्म करने के लिए समाजवादी पार्टी या कॉंग्रेस से तो मुझे नहीं था लेकिन बीएस पी ने भी यहाँ पे एक्टिव वे में काम करना तो छोड़िये इन्होंने डिटरेंस ही नहीं शो किया तो एक करीके से देखा जाए तो बीपक्ष ने और लेडी शुरू से ही अपने आप बीजेपी के लिए सारे रास्ते खाली कर दिये तो जो बीजेपी के पक्ष में रुजान आ रहा है वो यह है कि आपका आपोजीशन जब चुनाओ लड़ी नहीं रहा है आपके लिए रास्ता उन्होंने खाली कर दिया इसमें हो सकता है बीजेपी का उतना बड़पन या उतना उसको क्रेडिट नद दे लेकिन ज़्यादा तर क्रेडिट यह है कि बीपक्ष में आप देखिए बीजेपी समाजवादी पार्टी के टॉप लीडर कहीं गए ही नहीं बीजेपी का एक माइंसेट यह है पर मैं आपको क्लियर कर दूँ कि यह जो नगर निगम के चुनाओ होते हैं यह पॉलेटिकल पार्टी या किसी भी सरकार का सर्द डिलिवरी डेस्क होता है यानि जो वायदे जो कॉल्सी स्टॉप लेवल सेंट्रल या स्टेट लेवल पे बनती हैं पब्लिक तक यह वो टेवल होता है जहांपे कि वोटर पब्लिक या आप वो जो पार्टी या सरकार एक टेवल पे आके मिलती है इसमें जो मुद्य लाइट लगाना है, सीवर की सफाई करनी है, यह सारे डे टू डे लाइफ के जो सर्विसेज गौर्रमेंट देती है बीजेपी इस चीज को बहुत बखूवी समझती है कि अगर जनता से जुड़ना है और क्लीन स्वीप करना है पिपक्षी पार्टियों को तो इन चीजों को हस्याना बहुत जरूरी है, इस पे एकाधिकार करना बहुत जरूरी है दूसरी कीजिए है, अगर ये सारे रिजर्ट बीजेपी के फेवर में गए तो इसका जबर्जस इंपक्ट सर कमिंग 4 to 6 मंथ में जो और इलेक्शन होने वाले हैं जैसे अभी गुजरात में जो वोटिंग होगी जी जेपी इसको देखें, इतने futureistic way में काम कर रही है दूसरी पार्टियां इतना strategic micro level पर सोचते ही नहीं है futureistic सोचते ही नहीं, सारे कि दूसरी पार्टिय के जो नेता है वो नेता है, नेता होने का trend आज के 15-20 साल पहले था जरूरत है सर आज नायक बनने की जन नायक बनने की दूसरी विपक्ष की पार्टियां ये समझी नहीं रहे हैं वो सोचती है कि इलेक्षन जब मेन होगा इस्टेट या नेशनल लेवल का तो एक महीने पहले तयारी करके हम सीरे सीम या पीम बन जाएंगे ये फर्क दिख रहा गुजरात इलेक्षन पे भी इसको बहुत जवर्जस तरीके से इनकैश करेंगे करनाटका में हो सकता है डेफिनेटली इसको इनकैश करेंगे और आल ओबर इंडिया पे इतना ज़्यादा इसको हाइलाइट किया जाएगा कि जो दूसरे स्टेट के जो वोटर है जो नोट जिए भी कह रहे थे कि जिएस्टी के बाद ये पहला चुनाव था निकायका वो भी इतने बड़े प्रदेश में सरकार हमारी और एक ये बड़ी जीत दिखाती है कि जो वियापारी वर गई जिसके नाराजगी की बात विपक्ष कर रहा है वो भी नाराज नहीं दर असल व वहां कॉंग्रिस के जो उम्मिद्वार हैं वो एक अच्छी बढ़त के साथ आगे हैं इन रुजानों में का क्लीन स्वीप था वो नहीं दिखाई दे रहा है दूसरी बात है कि पिछली बार से इस बार नुकसान भी दिखाई दे रहा है इतने कम वक्त में आठी महीनों में आखिर ऐसा क्या होगा हो रहा है प्रदेश में कि लोग बीजेपी के खिलाफ वोट कर रहे हैं और क्या इ जनता भी जो है वेट करती है लेकिन दो साल के बाद आप वो वादे पार्शियल वे में या फुल्फिल नहीं कर पाते हैं 100% वे में तो हर पार्टी के लिए कोई भी पार्टी हो आप देखें सब 2-3 साल के बाद उसका नेचुरल डिटेरियोएशन सुरू हो जाता है तो एक सब्सक्राइब तो यह है बीजेपी के साथ सारे वादे सारे मुद्दों को यह डिलीवर नहीं कर पाए हैं मजबूरियां या प्रॉब्लम चाहे कुछ भी रही हो दूसरी चीज यह है कि 2014 और या अभी 2017 का यह देखा जाए तो देखें जनता जो भी है यूपी में वो हम इ इसके साथ साथ नेशनल लेबिल के जो चुनाओं होते हैं उनके डाइनामिक से अलग होता है सर आप देखिए बहुत से सीटों पे ऐसे लोग होंगे जो इंडिपेंडिंडेन्ट कंडीडेट हैं वो ़ीजेपी और वीसित के कंडीडेट से भी आगे निकल रहे हैं तो इसक BSP को जो बड़त मिल रही है वो उनका अपना कैडर का वोट है सर चाहे वोनोंने कुछ काम किया हो प्रचार किया हो ना किया हो उनका वोट वैंक फिक्स है दूसरी चीज जो और कहीं से भी अगर BJP को वो मिल रहा है तो डिफिनेटली जो नोट बंदी वगरा हुई है इसका देखे प्राब्लम तो हुई है चाहे चेंज पॉस्टिफ के लिए आपने किया हो लेकिन एक ये यूमन साइकॉलजी होती है कि एक मिनिट के लिए भी वो प्राब्लम को जहला नहीं चाहता है तो कुछ ने कुछ जनता कहीं न कहीं किसी ने किसी उस पे जो है इतना ज़्या लॉस या मिनिमम यू कैन से की प्राब्लम क्रिएट किये हुए किया जैसर देखे तर्दार अंतरी तो कल ही इसको लेकर कहे चुके है कि किसी भी तरह की राजनीतिक अगर इसका उन्हें खामियाजा भुगचना पड़े तो वो तयार हैं ने ने वो ठीक है सर देखे मैं एक पक्षको कोई बहुत ज्यादा प्राब्लम नहीं होती अप्शन्स थे सर ठीक है अब उसका क्या रीजन था कैसे था ये डिबेट का अभी टाइम नहीं है लेकिन डेफिनिटली कहीं न कहीं अप्डेट हम तरह से दिने दर्शकों को उत्तर पदेश के कौशामबी में निका पदलने का इपक्ट नहीं है जारे में घरवी में अच्छी आ रही थी खपतकार अनुनियों सुधार हुआर नौइडा में देखिए ग्रेटर नौइडा में नौइडा में कितने इंकाउंटर हुए कितने बदबास पकड़े गई है ने चार्सी ने नैशनल यूमन पक्ड़े में नोटीस दिया है उसकी जाच चल रही है उसकी न्यायक जाच चल रही है उसको हमानते है जिसमें सवाल उठे है पत्रकार को मार दिया गया आप इसने रिस्पॉंड करिये देखिए जहां भी अपराद क्यों जैनलिस्ट निशाने पर है क्यों पस्रकार हो है तो इहीं की सरकार में ते डिप्टी है तो आपकी सरकार में सर देखिए आप लॉइन आडर के ओडर को देकर बात करें एक दिन में सुधार नहीं हो सकता आकड़े कल जारी हुए पुरी देश के क्राइम के अगर आपने पढ़े होंगे देखियोंगे में 2006 में जब समाजवादी पार्टी की सरकार उत्रपरदीस में थी सबसे ज्यादा क्राइम उत्तरपरदीस में वा महिला अत्याचार बलाखकार अपराण धकेतिया हत्याय लूट पार्ड अभी नहीं अब घटा है कि अपराग गिरा है तो चाहिए आपकी बात ठीक है प्रॉब्लम यह है जो टेस या स्पीड आप बोलते हो ना कि आप हमेशा यह वह हम दो महीने में काया पलट कर देंगे बिश्रा साथ अब्जेक्शन इस पे ऐसा आप पांसाल लीजिये तीन साल हमारे अंदर आप उम्मीच जगा देते हो कि अब दो महीने में तो हम स्वर्ग में पहुंच गया और दो महीने में होना नहीं है साथ आख महीने होने जा रहे हैं बहुत थोड़ा समय हम आपको रिज इसके पड़ी इंट्रेस्टिंग वज़ा है अब कोई यहां उपली नहीं बोलेगा सारी पार्टियों ने इलेक्शन डिक्लियर होने के बाद इन्हों ने शुरू किया होगा तैयारी इन्होंने सर बीजेपी ने आते ही तैयारी शुरू कर दी थी कैडर को ट्रेनिंग रहन ना जितनी भी चीजें हो सकती थी तो यह इनका इसलिए है क्योंकि इन्होंने बहुत दिनों से तयारी की हुई है तो आपने नहीं साथ भी बैठे हैं अपने मेरे उत्रवा साब बैठे हमारी पार्टी में निचले इस तर तक काम मिलता है जैसे में वसंद्रा गाजयवाद मुझे देखना के लिए यह की जुम्मचा है सब को परचिया पूची ने तरiva यह जुम्मयदारी में अहीं ने चुम्मяжदार होती हो इसकी काम है सब यह के अपने क quadrant करना है ho करता है हम अपने पार्ण कारेकर्ताहं पे जैसे हम लोगा काम किया अब देखे राजनीटी की दशा और दिशा बदल चुकी है बाकी सारे नेताओं का मुझे ये लगता है कि वो अपने शेल के बाहर कवच के बाहर आना ही नहीं चाहते है तो पुराने तरीके से देखे मुद्देवादे सब वहीं रहते है आप लोगों बीजेपी ने जो एक एज बनाया है जो यूएसपी बनाया है दूसरी पार्टियों के उपर वो ये है कि कैसे चीजों को डिफरेंट भासर सब दे लेंगे जरूरी नहीं है कि आपकी क्राउट वोट में कलवर दो जाए सर एक अपडेट आपको लेदे बनारास जो की प्रतान मंतरी की कॉंसिटेंसी है वहाँ पर तीन वोट के नतीजे आए हैं बहुत चोटे नतीजे हैं लेकिन मायने जरूर रखते हैं दो पर समाज़ादी पार्टी के काउंसलर जीते हैं और एक पर कॉंग्रिस के अभी तक बीजे पी के की तरह से खाया कैसे एनारेसिस करेंगे इन रुजानों का मतलब ऐसा क्या उन्होंने चेंज किया सर अपनी स्टेटजी में उन्होंने इस नफ्ज को पकड़ा कि चीजे क्या चेंज हो रही हैं वोटर तक मैसस कैसे पहुचा है उसको इंफ्लूएंस कैसे करें कि एक रॉग वोटर जो है वोट में कनवर्ट हो जाए तो ये उनकी माजवादी पार्टी का तो देखिए जो इनको डेंट लगा जो इन्होंने मतलब मुलायम सिंयादोर और खिलेश यादों के साथ उस वक्त काफी लोग बड़े खुश हुए थे कि एक महीं ने तो इन्होंने मीडिया को हाइजएक करके रखा कैप्चर करके रखा लेकि उस कि जहां से मैं आज नहीं आता है उसको हार्ड को रिजल्ट चाहिए बीजेपी इस चीज को इस चेंज को जो की साइकोलोजिकल लेबल पे है इनकैश कर रही है बीएस पी नहीं कर रही है समाजबादी पार्टी तो आगे आने वाले वक्त में फिर इसका खामियादा भी उस साइड कर रहे हो आप देखें अगर बीएस पी या कोई पार्टी ये सोचे मैं 2019 में आ जाओंगा ना बीजेपी की एक बड़ी खास रणनी थे हैं सर उसकी मोनस आफरेंडी को समझ लीजिए चुनाओं जीतने के बाद सारी पार्टीयां पहले यह होता था चलो जी अप ठी मैं यहीं विपक्ष को बोलना चाहता हूं अगर आप हार गए तो आप यह खुश्वामी में मत रहे कि मैं 2019 में कोई जादू कर दूँगा हम फिर से आ जाएंगे खोले को सकता है 2019 तक सर बीजेपी अपने बीजेपी का उद्देश की आइसर जीतना नहीं राइवल को कम्प दूला सारे नेता बोल रहे है 2019 में 2024 का सोचो चलो ठीक है 2024 तो आपको क्या लगता है 2019 में जब बीजेपी वापस आ जाएगी तो 2024 के लिए वह आपको फूल विछा देगी कि सर अब हमने बहुत राज कर लिया आप आईए 2019 में तो सर वह आपको मैं तो बोलता हूं 2019 और 2024 तक ये बीजेपी की हीडेन स्ट्रेटजी एक सर इसको समझिये मोडस ओपरेंडी समझिये 2014 तक तो रहे गाई नहीं पर इस मामले में सब बीजेपी मैं शुरू आप से ही अपसे discussion शुरू हुआ है मैं यही कह रहा हूं कि बीजेपी शंखनात करना बहुत अच्छे से जानती है एक बड़ा इविंट जब होता है ना और किसी भी चीज़ को कैश करवाना होता है तो वह बीजेपी बहुत अच्छे से जानती है बाकि तमाम राजजिदिक पार्टी है इसमें बहुत पीछे आप देख लीजेगा जैसे ही नतीज़े आने शुरू होंगे अभी तो रुज यह हर गाउं हर सड़कते हैं अगर आप लोगों ने चैलेंज नहीं किया हैं लोटकंत रहे सरे तो स्टैटेजी हैं चनाव जीते हैं और लेंगे विपक्षी क्यों खामोशे सा सवार इसी को लेकर नहीं मंबा साब अब जिस तरह कि रुजहान आ रहे हैं इलाबाद पे जह 2014 के हार के बात से ही दे दिया है आप देखिए राहुल गांदी जी ने यूपी के इन इलेक्शन में एक ट्वीट या कुछ भी नहीं किया सबसे बड़ी प्राब्लम जो मुझे देख रही है सर जो इनके पास मौके आते हैं वो इनकैश नहीं करते हैं विपक्ष के पास मु करके इनकैश किया इस टेंडर एंड पूर पर विपक्ष भूली गया ट्वीट नहीं किया इस तानी मुझे में कहा है आप नैशनल मुझे लेपर फोर्क्स पे बीजेपी ने बोला वो जी प्राइबेट एजनसी है हम नहीं करते हैं बीजेपी अपनों बचाओ भी कर रही क इस बड़ी खबर पर हम लगातार बने रहेंगे रुजान इस वक्त जो दिखाई दे रहे हैं बीजेपी जिस क्लीन स्वीप की बात कर रही थी 16-19 से वो तो नहीं दिख रहा है अलाकि बीजेपी ने ताब भी दावा कर रहे हैं कि ऐसा होगा तो इंतजार करते हैं नतीजे क्या होंगे लेकिन दुजान में फिलाल दस और छे का ये रैशो चल रहा है पांच बेस पी एक कांग्रेस एक ब्रेक के बाद खबरे जा रही है नियूस वाल इंडिया पर पकाहिदा एक आईटी सेल भी काम कर रही है जो सोशल मीडिया पर अभिलाशा गुपता के समर्थर में कैमपेइन चला रही है ब्रादा रही है झाल झाल